हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं गाला class10 का मैथ्स का बेसिक का पेपर नंबर 4 का Section B। इसके पहले ऑलरेडी मैंने पेपर नंबर 2 एंड 3 अपलोड करके यूट्यूब पे रख दिया है, अगर नहीं देखा हो तो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टार्ट करेंगे Section B, और उसके पहले हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। स्टार्ट करेंगे वीडियो को। Question number 25, find the zeros of the quadratic polynomials three x square minus x minus four. आपको क्या बताना है, इसके जीरोस फाइंड करने हैं। क्या फाइंड करना है, इसके जीरो। स्टार्ट करेंगे। Section B लिख देंगे यहाँ पे, Section B, question number 25, three x square minus x minus four is equal to zero. क्या फाइंड करना है आपको, इसके जीरोस फाइंड करना है। स्टार्ट करेंगे। आपको क्या करना है, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का मल्टीप्लाई करना है, मिडल टर्म फाइंड करना है। तो first term 3, last term 4, तो थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व। ट्वेल्व के ऐसे पार्ट करो कि जिसका मिडल टर्म 1 है, तो same as it is four three jar three x square minus four x plus three x minus four is equal to zero. X common निकाल लेंगे फर्स्ट टू में से, ब्रैकेट में आएगा three x minus four, second में से प्लस वन कॉमन निकाल लेंगे, ब्रैकेट में आएगा थ्री एक्स माइनस फोर। इन दोनों में दो ब्रैकेट सेम मिले, फर्स्ट ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस फोर, फिर ये दोनों अनदर ब्रैकेट में एक्स प्लस वन, दोनों को इंडिविजुअल जीरो दे दो तो एक्स की वैल्यू मिलेगी माइनस वन, जबकि यहाँ पे एक्स की वैल्यू मिलेगी फोर बाई थ्री। डन। ओके, चलो नेक्स्ट न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 26, रीड करते हैं question first. Find the quadratic polynomials for which the sum and the product of the zeros are minus eight by three and four by three. चलो, so sum of the zero मतलब अल्फा प्लस बीटा गिवन है माइनस एट बाई थ्री और अल्फा इंटू बीटा गिवन है आपको फोर बाई थ्री। इक्वेशन आपको पता है, के bracket x square minus bracket alpha plus beta into x plus alpha into beta as it is, के x square as it is minus alpha plus beta की वैल्यू कितनी, minus eight by three. So bracket में लिखेंगे minus eight by three x और यहाँ पे लिखेंगे four by three is equal to के माइनस माइनस प्लस, और दोनों के नीचे थ्री है तो थ्री यहाँ पे मिल जाएगा एलसीएम के फॉर्म में, तो three x square plus eight x plus four right is equal to करके अगर जीरो अपने लिख भी देते हैं तो थ्री कहाँ पे चला जाएगा, जीरो के साइड, तो आंसर उसका क्या मिलेगा, three x square plus eight x plus four, right. And next numerical start करेंगे। चलो रीड करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को अगेन टाइम, पहले बार रीड करते हैं questions. Find the roots of the quadratic polynomial c x square minus x minus two. तो आपको क्या फाइंड करना है, इसके क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स आपको बताना है। स्टार्ट करेंगे इक्वेशंस। क्वेश्चन नंबर 27 लिखो question, six x square minus x minus two is equal to zero. क्या बताना है, six x square minus x minus twelve is equal to zero आपको गिवन है। तो एक बार सोचो यार, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म कितना होता है, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व। तो ट्वेल्व के आपको क्या करना है, पार्ट करना है। तो ट्वेल्व के पार्ट्स कौन से आएंगे, एक तो आएगा फोर सिक्स टू ज़ार और दूसरा आता है फोर थ्री ज़ार, ये राइट। तो यार सिक्स टू ज़ार तो नहीं आएगा वन, तो फोर थ्री ज़ार आ जाएगा। Six x square minus four x same यहाँ पे आएगा, plus three x minus two is equal to zero. Done. So first two bracket में से क्या कॉमन आएगा, टू एक्स ब्रैकेट में आएगा थ्री एक्स माइनस टू, इन दोनों में से क्या कॉमन नहीं आएगा तो प्लस वन ले लेंगे, three x minus two is equal to zero. So दो ब्रैकेट सेम आएगा तो लिख दे एक बार थ्री एक्स माइनस टू और इन दोनों को और एक बार लेंगे two x plus one is equal to zero. उन्होंने बोला है दोनों के आपको क्या करना है, इंडिविजुअल जीरो बताना है, मतलब जीरोस बताना है। तो यहाँ से और यहाँ से दोनों के इंडिविजुअल जीरो दे दो। Three x minus two is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू मिलेगी टू बाई थ्री और two x plus one is equal to zero, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू मिलेगी minus one by two. Done. Okay, चलो नेक्स्ट न्यूमेरिकल्स पे चलेंगे, रीड करते हैं next questions. Question number 28, find the 11 terms of A P minus three minus one by two two. आपको इलेवन टर्म बताना है। क्वेश्चन नंबर 28। तो यार पेन अच्छी नहीं मिल रही है, कोई क्लीन नहीं आ रहा है अच्छे से, सो जस्ट 1 मिनट वेट कर लो एक बार। क्या दिया A P, minus three minus one by two and two. Done. Okay, A की वैल्यू कितनी मिली आपको, माइनस थ्री। डी की एन को आपको दे दिया, इलेवन फाइंड करना है, आपको बताना है क्या सिर्फ डी की वैल्यू, डी कितना है, <clears throat> second term minus first term, correct. Okay, minus one by two as it is, right, minus minus plus three और टू यहाँ पे चला जाएगा तो प्लस सिक्स डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, एलसीएम लेंगे तो minus minus one plus six five by two. D की वैल्यू कितनी मिली आपको, फाइव बाई टू मिलेगी। सो आपको इलेवन टर्म बताना है। A N is equal to A plus N minus one into D, correct. Okay, A की value minus three plus N eleven minus one और डी फाइव बाई टू आपको दे दिया गया है। Minus three as it is, eleven minus one ten into five by two, two five jar minus three plus twenty five कितना आता है? Minus three plus twenty five, twenty two. Done. Okay, start question number twenty nine solve करेंगे। ट्वेंटी एट हो चुका है। Twenty nine read the questions. Find the sum of odd number between the zero and fifty, मतलब जीरो और फिफ्टी के बीच के आपको ऑड नंबर बताना है। तो चलो जीरो और फिफ्टी के ऑड नंबर का आपको क्या बताना है? सम करना है, मतलब टोटल करना है, सिर्फ नंबर ऑफ टर्म नहीं बताना है। तो one three five up to last digit कौन सा आएगा? फोर्टी नाइन मान के चलते हैं। ए की वैल्यू मिली वन, डी मिला three minus one is equal to two, A N given है फोर्टी नाइन, करेक्ट। सबसे पहले क्या करेंगे, एन टर्म निकालेंगे। A N is equal to A plus N minus one into D, A की वैल्यू वन, एन नहीं दिया है, डी की वैल्यू टू, फोर्टी नाइन यहाँ पे लिखेंगे। Forty nine minus one, one सामने जाएगा तो माइनस होगा ना, forty nine minus one forty eight is equal to N minus one into two, two को डिवाइड में ले जाएंगे, forty eight divided by two is equal to N minus one, so therefore N minus one is equal to twenty four और एन की वैल्यू मिली आपको ट्वेंटी फाइव। बट आपको एस एन बताना है, एन नहीं बताना है। तो अपने क्या करेंगे, S N is equal to N by two bracket A plus A N, N की value twenty five divided by two, A की वैल्यू वन, ए एन कितना दिया है forty nine, twenty five divided by two forty nine plus one fifty, divide by two कर दो, ट्वेंटी फाइव टू ज़ार होगा, two two cut, twenty five to twenty five six twenty five, S N कितना मिलेगा आपको six twenty five. Next हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे, question number thirty. Read question first. Find the distance between the point. आपको इसका डिस्टेंस बिटवीन बताना है, मतलब इजी न्यूमेरिकल्स है। ए बी आपको फाइंड करना है, फॉर्मूला आपको पता है क्या आती है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। एक्स टू कितना दिया गया है माइनस वन प्लस फाइव का होल स्क्वायर की माइनस माइनस प्लस फाइव हो जाएगा, एंड, uh, थ्री माइनस सेवन का whole square minus one plus five four का स्क्वायर, और यहाँ पे भी मिलेगा फोर का स्क्वायर। न्यूमेरिकल्स यहाँ पे कर रहा हूँ, देखते जाना। सो अंडर रूट फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन कितना मिलेगा, थर्टी टू, मतलब सिक्सटीन टू जार मीन्स मिलेगा four root two, right. Okay, let's start the next numericals. Read the question first, question number 31. Find the ratio in which the y-axis divided the line segment joining the point 5 minus 6 and minus 1 minus 4. यहाँ पे आपको क्या बताना है, रेशियो, मतलब m और n की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। देखो सम बहुत इजी है और उन्होंने बता दिया y axis है, मतलब p of zero y मिलेगा is equal to m x two plus n x one upon m plus n, m y two plus n y one upon m plus n. Okay, zero is equal to m की वैल्यू बतानी है, एक्स टू गिवन है, कितना गिवन है, minus one plus N find करना है, जबकि एक्स वन दे दिया है five upon M plus N. देखो यार आपको आप यहाँ पे किसकी वैल्यू बताइए, सिर्फ रेशियो बताना है, मतलब वाई वैल्यू आपको फाइंड करना नहीं है, मतलब ये नहीं लिखोगे तो चलेगा। हाँ, अगर यहाँ से भी आप सॉल्व करोगे तो वाई की वैल्यू आपको मिल जाएगी, बट वाई की रिक्वायरमेंट नहीं है तो क्यों सॉल्व करो उसको दो मार्क्स के लिए। यहाँ पे चला जाएगा, आंसर आएगा zero minus m plus five n, minus f सामने जाएगा, क्या हो जाएगा आपका m is equal to five n. So therefore m के नीचे एन मतलब एम अपॉन एन हो जाएगा, तो यहाँ पे ऊपर फाइव और नीचे मिलेगा वन, मतलब आंसर मिलेगा five raise to one. Clear? Okay, then start the next numericals, question number 32. Read the question first. In triangle OPQ is a right angle at P, OP is equal to 7 centimeter and OQ minus PQ is equal to 1 centimeter. Determine the value of sin Q and cos Q. यार देखने से तो आपको लगेगा कि न्यूमेरिकल्स टफ है थोड़ा सा, बट यार अगर आपने चैप्टर नंबर 8 अच्छे से किया होगा ट्रिग्नोमेट्री, सो मे बी ये आपको चैप्टर हार्ड नहीं लगेगा। यहाँ पे O और यहाँ पे Q ये दे दिया गया है, OP 7 centimetre, जबकि इन दोनों का टोटल दिया है OQ minus PQ is equal to 1 centimetre. Correct, confirm. अगर आपने देखा होगा तो ये ही ऐसा ही एक सम अपने बुक में दिया गया है। तो OQ मैंने यहाँ पे रखा, PQ सामने लिया तो माइनस का प्लस हो गया। अभी अपने क्या करेंगे, यहाँ पे पाइथागोरस इक्वेशन अप्लाई करेंगे। OP square plus PQ square is equal to OQ square. OP अरे यार ये ट्वेंटी, ये तो आपको ट्वेंटी फाइव नहीं, ये तो आपको फाइंड करना है, ये सेवन दिया है, correct. O P is equal to seven, right. So seven का square P Q square as it is, और ओ क्यू क्या मिला है वन प्लस पी क्यू, तो लिखिए यहाँ पे वन प्लस पी क्यू का होल स्क्वायर, सेवन का square forty nine, P Q square as it is, और यहाँ पे क्या करेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर की फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, मतलब A square plus two A B plus B square, मतलब P Q square P Q square cut, forty nine minus one forty eight is equal to two P Q, two side में डिवाइड में चला जाएगा तो ट्वेंटी फोर मिलेगा पी क्यू। पी क्यू कितना मिला आपको ट्वेंटी फोर, तो ये ओ क्यू कितना मिलेगा तो वन प्लस ट्वेंटी फोर कितना मिला आपको ट्वेंटी फाइव, ओ क्यू मिला आपको ट्वेंटी फाइव। बट उन्होंने बोला आपको फाइंड करना है साइन क्यू, तो sine Q is equal to opposite upon hypotenuse, मतलब सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव, और दूसरा बताया cos Q adjacent upon hypotenuse, मतलब twenty four divided by twenty five. Done. Okay, let's start the next numerical start करेंगे। Question number thirty three, thirty three number questions, find the value of x, also then trigonometry equations. Sin 2x is equal to sin 60 minus into cos 30 minus cos 60 into sin 30. Done. Sin value find करनी है, लिखो यहाँ पे sin 2x is equal to sin 60 cos 30 minus cos 60 into sin 30. Sin 60 कितना मिलेगा value root three by two, cos thirty root three by two, cos sixty one by two, sine thirty one by two. लिखते हैं यहाँ पे three by four minus one by four, correct. So two by four sine two x is equal to, so therefore sine two x is equal to one by two मिलेगा कटिंग होकर। अगर यहाँ पे साइन की वैल्यू वन बाई टू मिल रही है तो sine two x is equal to sine thirty, देखो दोनों जगह से sine sine cut, so therefore two x is equal to thirty and therefore x is equal to fifteen. यही आपको बताना था, correct. Next thirty four, read the questions. A circus artist is climbing the twenty metre long, ये भी अगर आपने रीड किया होगा chapter height and distance, right का बात वाला chapter the application of trigonometry देख लिया हो तो हाइट एंड डिस्टेंस का ये है, क्वेश्चन नंबर वन ही है।
उसका भी। A circus artist is climbing a 20 meter long rope which is tightly stretched and the tied the top of the vertical pole to the ground. Find the height of the pole. यही फाइंड करना है, pole की height. If the angle is made by the rope with the ground is 30 degree. Done. Okay. First of you draw the diagram and, uh, then next you solve the numericals. Mm, A, B and C. These are pole, pole to the ground and, uh, AC is a rope 20 meter. Then angle is given 30 degree. Find करना AB pole की height. So directly apply करो. Sin 30 is equal to AB upon AC. Sin 30 की value 1 by 2 AB as it is, AC 20, 20 सामने चला जाएगा. 20 by 2 is equal to AB. So therefore AB is equal to 10 meter. Right? Okay. Next numericals 35. Read question. A wooden article was made by the scooping out a hemisphere from each end of solid cylinder. If the height of a cylinder is 10 centimeter and its base is of radius 3.5 centimeter, find the total surface area of article. Okay, total surface area बताना आपको आर्टिकल्स का। इस तरह का एक आपके पास क्या दिया हुआ है, सिलेंडर है और उसके अंदर की साइड क्या है, हेमिस्फीयर है दोनों साइड पे इस तरह का। बट हाइट आपको गिवन है 10 सेंटीमीटर सिलेंडर की, रेडियस दोनों का सेम है 3.5 सेंटीमीटर। फाइंड क्या करना है, टोटल सरफेस एरिया, मतलब इसका टोटल सरफेस एरिया लेना है। तो फॉर्मूला क्या आएगा, curved surface area of cylinder plus दो बार हेमिस्फीयर है तो लिखो यहाँ पे 2 multiply curved surface area of hemisphere. Done. Okay, curved surface area of cylinder 2 pi r h plus 2 into hemisphere 2 pi r square. Therefore 2 pi r 2 pi r common ले लेंगे, ब्रैकेट में आएगा h plus 2r, 2 as it is, 22 by 7 radius, sorry, uh, pi की वैल्यू रेडियस 3.5 मतलब 35 बाई 10 में लिख सकता हूँ ना, correct. Height 10 plus 2 into 35 by 10, Five seven jar five to jar ten cut हो गए, सेवन फाइव जार फाइव टू जार टू टू कट, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी टू और ब्रैकेट में आएगा टेन प्लस सेवन सेवनटीन। इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, मिलेगा three seventy four centimetre square. Is that clear? Okay, then read the next numericals. A tent is in the shape of a cylinder surmounted by the conical top. If the height and the diameter of the cylindrical part are 2.1 meter and 4 meter, मतलब डायमीटर हाइट दे दिया 2.1, डायमीटर दिया 4, 4 मतलब कितना होगा 2 मीटर बन जाएगा, हाफ रेडियस। स्लांट हाइट भी गिवन है 2.8। Find the area of canvas is making the tent, मतलब कितना कैनवास यूज होगा वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 36 स्टार्ट करेंगे। Read the question first. Okay, which type of the diagram are the made? First of the cylinder draw and the surmounted by cone, this type. Slant height given 2.8 meter, total diameter given 4 means radius 2 meter and height 2.1 meter cylinder. Clear यहाँ तक का? टोटल सरफेस एरिया ले लो। Total surface area is equal to क्या आएगा? Curved surface area of cylinder plus curved surface area of cone. Okay, curved surface area of cylinder की formula 2 pi r h and cone की pi r l, right? Both are pi r common, bracket में आएगा two h plus l. Pi value twenty two by seven, radius two, two into height, sorry height two into height कितनी आएगी? Height two point one and L की वैल्यू दी है two point eight, forty four by seven ये हो गया। इसको क्या होगा? Twenty two, two point one into two, four point two into two point eight, forty four by seven, दोनों का प्लस करो, eight plus two ten zero, four five six seven, seven seven cut, मिला answer forty four metre square. Is that clear? ये आपको आंसर मिलेगा। Next numericals in the section B, the last section questions. X bar is equal to twenty five eight point eight fifty seven point sigma F I D I given one twenty and sigma F I one forty. Find the assume, मतलब ए फाइंड करना है। देखो ऐसे सम इजी होते बट अपने बुक में कहीं नहीं है, फॉर्मूला तो पता है।
Sigma F I X bar की value 25.857 is equal to A आपको फाइंड करना है। Sigma F I D I 120 upon 140, 0 0 cut, 6 to jar 7 to jar और अगेन 2 2 कट। 25.857 is equal to A plus six by seven उठा के सामने ले जाएंगे। 25.857 minus six by seven is equal to A. Seven यहाँ पे divide by six, okay sorry six अंदर है सेवन बाहर है, जीरो रखेंगे। सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स, फोर रिमेनिंग होगा, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, फाइव रिमेनिंग, सेवन सेवन ज़ार, okay eight fifty seven. So therefore 25.857 minus 0.857 is equal to A. So therefore A कितना मिला, दोनों का सब्ट्रैक्शन करो, एट फाइव एट फाइव सेवन निकल जाएगा, तो एज्यूमिंग मीन मिलेगा 25। ओके स्टूडेंट्स, तो आज का वीडियो यहाँ पे ही रखेंगे। मे बी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपको यहाँ पे हर एक सब्जेक्ट का सॉल्यूशन मिल जाएगा। ओके, थोड़ा लेट मिलेगा, धीरे-धीरे मिलेगा, बट सारे सब्जेक्ट का आपको मिल ही जाएगा, maths, science, S S, English, Hindi, Gujarati etcetera. So video यहाँ पे फिनिश करेंगे, बाकी का नेक्स्ट लेक्चर में।